JDU अब बिल्कुल समझिए कि कुछ अंदर बचा ही नहीं है। सारे लोग कहीं ना कहीं अपना कनेक्शन लगा कर रखे हैं, कोई पार्टी में, कोई पार्टी में, कहीं भी, क्योंकि जिस समय नाव डूबेगी उस समय कौन उछल कर कहाँ जाएंगे, सब लोगों ने अपना अपना ठिकाना तलाश करके पहले ही से रखा है। हमसे भी बहुत सारे लोग संपर्क में हैं, हमसे भी बहुत सारे लोग संपर्क में हैं, तो कुछ लोग हम लोगों के साथ भी आएंगे। पंद्रह दिन में हो कि महीना दिन में हो कि दो महीना में हो, लेकिन JDU अब डूबने वाली नाव है। डूबने से दुनिया की कोई ताकत इसको नहीं बचा सकती है। दिखाने के लिए कुछ ऐसा करते हैं ताकि जो ढहती हुई उनकी पार्टी है उनके लोगों को लगे कि कुछ हो रहा है, होने वाला है। नरेंद्र मोदी जी के समक्ष कोई चुनौती नहीं है और विपक्ष कोई चुनौती देने की स्थिति में भी नहीं है फिलहाल।
Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। अभी आपने देखा ही कि एक से दो दिन पहले upendra kushwaha जो कि दिल्ली में पहुंचे और दिल्ली से उनकी एक तस्वीर सामने आई जिसमें amit shah और संजय जायसवाल के पास वो बैठे नजर आ रहे हैं और उसके बाद कयासों के दौर शुरू हो गए। लोग यह कयास नज़र लगाते नज़र आ रहे हैं कि अब upendra kushwaha nda के साथ होने वाले हैं, यानी कि चुनाव के पहले बीजेपी हर छोटी-छोटी पार्टियों को एकजुट करने की कोशिश में लगी हुई है। और उसके बाद upendra kushwaha यहाँ पर आए, उसके बाद भी उन्होंने बहुत कुछ बोल दिया और साथ ही साथ उन्होंने एक तरह से चेतावनी भी दे दी nitishkumar को 2024 के चुनाव को लेकर, आर पार की लड़ाई को लेकर। चलिए, आज हमारी बात फिर से upendra kushwaha से हुई है और कई ऐसे सवाल थे जो हमारे जहन में थे, जो उनसे जानने थे, सारे सवालों का जवाब उन्होंने दिया। सुन लीजिये क्या कह रहे हैं upendra kushwaha.
JDU के लोग तो हमेशा डरे हुए रहते हैं और उनका डरना स्वाभाविक भी है। JDU अब बिल्कुल समझिए कि कुछ अंदर बचा ही नहीं है। जितने लोग आप देख रहे हैं जो नेता के रूप में है, बाकी नीचे के कार्यकर्ताओं को तो छोड़ दीजिए, उसमें अपवाद एकाध हो सकता है, उसको छोड़ करके सारे लोग कहीं ना कहीं अपना कनेक्शन लगा कर रखे हैं, कोई पार्टी में, कोई पार्टी में, कहीं भी, क्योंकि जिस समय नाव डूबेगी उस समय कौन उछल कर कहाँ जाएंगे, सब लोगों ने अपना अपना ठिकाना तलाश करके पहले ही से रखा है। और ऐसा इसलिए कि लोगों को मालूम है कि पंद्रह दिन में हो कि महीना दिन में हो कि दो महीना में हो, लेकिन JDU अब डूबने वाली नाव है। डूबने से दुनिया की कोई ताकत इसको नहीं बचा सकती है, इसलिए JDU की ऐसी स्थिति है।
अच्छा, चर्चा यह है कि कुछ दिनों के बाद मुख्यमंत्री पूरे देश का दौरा करेंगे, विपक्षी दलों को एकजुट करेंगे, आपको लगता है कि इसका कुछ असर?
देखते न रहिए, वैसे कहते कहते 2024 भी खत्म हो जाएगा। देखिए, नीतीश जी के लिए एक वक्त था कभी, उस वक्त अगर नीतीश जी उस वक्त का सही तरीका से इस्तेमाल किए होते तो शायद ऐसी कोई संभावना बन सकती थी। लेकिन आज की तारीख में जहां नीतीश कुमार जी खड़ा हैं, अब उनकी खुद की पार्टी या उनका जिस बेस पर वो खड़े हैं वही उनके पक्ष में नहीं है, तो फिर कहाँ से हो पाएगा। दिखाने के लिए कुछ ऐसा करते हैं ताकि जो ढहती हुई उनकी पार्टी है उनके लोगों को लगे कि कुछ हो रहा है, होने वाला है, इसलिए ऐसा करते हैं। वाकई वास्तव में कहीं कुछ ऐसा है ही नहीं, दूर दूर तक इसकी कोई संभावना नहीं है, बल्कि कहिए कि असंभव है।
नहीं, राहुल गांधी से मुलाकात के बाद काफ़ी कंफर्टेबल है। ममता बनर्जी से भी मुलाकात की बात उन्होंने कही है कि ममता बनर्जी से भी मुलाकात होगी जल्द उनकी।
देखिए, मिलने के लिए तो आप भी ममता बनर्जी जी हों, केसीआर जी हों, या जहां भी चाहिए तो आप भी जाकर मिल सकते हैं। मुलाकात से क्या होता है? अब सिर्फ जो महागठबंधन इनका बिहार में है, जिसमें कांग्रेस पार्टी और आरजेडी, जेडीयू तीन पार्टी मुख्य रूप से है, तीनों पार्टी के लोग ही दिल्ली में जब नीतीश जी गए तो मिलकर के कुछ कहा, न तो कम्युनिस्ट पार्टी की ओर से क्या कोई बयान आया, मुलाकात जरूर हुई, न केजरीवाल जी की ओर से कोई बयान आया, मुलाकात हुई सिर्फ। तो सिर्फ तीन पार्टी के लोगों ने वहां बैठकर कुछ कहा, तो तीन पार्टी के लोग तो यहाँ भी मिलते रहते हैं। तो जो गठबंधन बिहार में इनका आरजेडी, जेडीयू और कांग्रेस, बस इसी की एक बैठक पटना में न होकर दिल्ली में हुई, अंतर तो इतना ही है, और क्या इससे ज्यादा उसमें था।
भगदड़ हो रही है JDU में, जैसा आप कह रहे हैं, तो जो बड़े नेता हैं JDU के वो लोग क्या करेंगे?
हमने कहा ना कि सब लोग कहीं ना कहीं अपना ठिकाना तय करके रखे हैं, कोई बीजेपी में जाएंगे, कोई कहीं जाएंगे, बहुत सारे लोग हमारे सब, हमसे भी बहुत सारे लोग संपर्क में हैं, हमसे भी बहुत सारे लोग संपर्क में हैं, तो कुछ लोग हम लोगों के साथ भी आएंगे।
आपकी पार्टी में कितने लोग आएंगे?
तो अलग-अलग जगह जो लोग जाएंगे, ठिकाना सब लोगों ने तलाश करके रखा है।
24 में जिस तरह से विपक्षी एकता की बात की जा रही है और नरेंद्र मोदी को चैलेंज किया जा रहा है, आपको क्या लगता है कि नरेंद्र मोदी को कोई चैलेंज दे सकता है 24 में?
देखिए, आज की तारीख में और जो 24 तक की संभावना दिख रही है, जो हकीकत भी है, नरेंद्र मोदी जी के समक्ष कोई चुनौती नहीं है और विपक्ष कोई चुनौती देने की स्थिति में भी नहीं है फिलहाल। तो इसलिए 2024 तक तो उनके सामने कोई चैलेंज है।
लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जिस तरह से मोतिहारी में जहरीली शराब कांड हुआ, नीतीश कुमार ने कहा कि हम लोगों को पैसे दें, लेकिन उसके लिए कोई रूपरेखा नहीं तैयार किया गया। अब कहा जा रहा है कि वो मुआवजा नहीं है, वो हम सहायता देंगे, उसका कोई प्लानिंग नहीं है, हम अलग से कोई रूल्स बनाएंगे। तो ये क्या हो रहा है बिहार में?
देखिए, नीतीश जी खुद ही एक तरह से कहिए कि सिर के बल आज खड़ा हो गए। जो डिसीजन कभी उन्होंने लिया अभी से दस साल पहले, पंद्रह साल पहले, उन तमाम निर्णयों को अब खुद ही बदलने पर आमदा है। और ऐसा इसलिए कि अब हड़बड़ी में उनको लगता है कि क्या करें कि हमसे जो लोग टूट रहे हैं लोग ना टूटे। बस मकसद इतना ही है, किसी की सहायता हो, किसी के कल्याण की बात सरकार करे, यह सब कोई प्लानिंग नहीं है। और वाकई प्लानिंग के तहत हो भी नहीं रहा है। प्लानिंग के तहत करना होता तो इनके साथ, इनको तो समय मिला था सत्रह अट्ठारह साल, बीस साल पूरा करेंगे तो इतना समय मिला तो उसमें कोई प्लानिंग जब ढंग से इन्होंने नहीं की, तो अब आज की तारीख में जल्दी में हड़बड़ी में कुछ कदम उठा लेते हैं। और जिस तरह की बात आप बोल रहे हैं उस तरह के कदम का ही यह नतीजा है। वरना बाकी जो गरीब लोग शराबबंदी कानून के चलते परेशान हैं, शराबबंदी अपनी जगह ठीक है, लेकिन जो गरीब लोग परेशान हैं, अधिकांश तो गरीब लोग ही जेल में बंद हैं, परेशान हैं, उनकी समस्या पर भी सरकार को ही चिंता करनी चाहिए थी। बार-बार कहने के बाद भी सरकार की ओर से कोई चिंता नहीं। अब जाकर के कभी-कभी कुछ ऐसा निर्णय सुना देते हैं और बाद में पता चलता है कि कोई प्लानिंग नहीं थी, तो सच में कोई प्लानिंग नहीं है।
तो क्या इसे चुनाव को देखते हुए उन्होंने ऐसा ऐलान किया?
हाँ बिल्कुल, अब उनको लगता है कि समाज का एक वर्ग जो JDU से हमेशा जुड़ा रहा है, और खास करके देखिए जो गरीब लोग हैं अधिकांश तो आ, वही लोग जेल में बंद हैं शराबबंदी का जो कानून है उसके चलते। तो लगता है कि अब इतनी बड़ी संख्या में लोग प्रभावित हैं, गरीब लोग, कुछ निर्णय ऐसा करें कि हमसे अलग ना हो, वरना आप जाइए ना उनके गांव में जो पासी समाज के लोग हैं, जो जुड़े हुए रहे कुछ इस रूप में, आप जाइए उनके गांव में, नीतीश जी का नाम ले लीजिए कि क्या रिएक्शन व्यक्त करता है, आप खुद ही जा कर के देख लीजिए। तो इनको अब इस बात का फीडबैक है कि वहाँ लोग अब एकदम उल्टी दिशा में मेरे खिलाफ चल रहे हैं, तो उसको समेटने के लिए ऐसा प्रयास करते हैं।
amit shah से आपकी मुलाकात हुई, कब आप शामिल हो रहे हैं एनडीए में?
नहीं देखिए, अमित शाह जी से मेरी मुलाकात हुई, मुलाकात हुई तो स्वाभाविक रूप से बात भी हुई है, लेकिन इसमें एनडीए में शामिल होने का कोई निर्णय आज हमारी पार्टी ने कर लिया ऐसा नहीं है। हम गठबंधन के संदर्भ में बार-बार बोल रहे हैं कि हम अपनी पार्टी में बैठकर विमर्श करेंगे, अपने साथियों से राय करेंगे, फिर क्या करना है गठबंधन के बारे में, कौन सा निर्णय लेना है, निर्णय जब लेंगे तब आपको बताएंगे।
तो आपने सुना upendra kushwaha जो कि साफ तौर पे कहते नजर आ रहे हैं कि nitishkumar को अब आने वाले चुनाव में कोई भी बचाने वाला नहीं है, यानी कि किसी भी, कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है, कोई भी ऐसा पार्टी नहीं है जो नीतीश कुमार को बचा ले। और फिर हमने उनसे यह भी सवाल किए थे कि नीतीश कुमार जी भी दिल्ली गए थे और अरविंद केजरीवाल हो या कई पार्टियां हो, उनसे मुलाकात भी हुई। उस पर भी upendra kushwaha ने साफ तौर पे कहा है कि बातें, मुलाकातें हुई हैं लेकिन बातें क्या हुई है ये तो साफ पता नहीं चला है। और एनडीए में जाने की भी बात उन्होंने बताई है कि अभी वो कुछ कहने वाले नहीं हैं और शराबबंदी पर जो मुआवजा नीतीश कुमार दे रहे हैं उसको एक चुनावी ढकोसला उन्होंने बताया है। चलिए अभी के लिए इतना ही, बने रहे आप Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।